Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो कैसे हो यार आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई वढ़ाई कर रहे होंगे। देखो बोर्ड एग्जाम है, हल्के में मत लेना। देखो इजी होता है मैं मानता हूं, लेकिन यार इसका मतलब ये नहीं है कि आप आराम से बैठ के अभी आराम कर रहे होंगे और चलो यार अभी दो महीना बाकी आराम से पढ़ लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। Consistency is the key of success. If you want to become a successful person in your life, you have to work hard each and every day. You have to struggle each and every day, because जो बंदा ना यार बहुत सारा करोड़ों का करोड़ों भी कमा के बैठा होगा ना, वो बैठा नहीं होगा, वो भी डेली काम कर रहा होगा। इलॉन मस्क का नाम सुना है कि नहीं? इलॉन मस्क अभी भैया ने ट्विटर भी खरीद लिया है, पता चला कि नहीं आप लोग को? हाँ, बाय the way जिनको नहीं पता है, मैं ट्विटर पे भी हूं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, या तो हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाओगे तो ट्विटर का लिंक मिल जाएगा। तो जो लोग फॉलो करना चाहते हैं ट्विटर पे भी वो जरूर से कर ले। बाकी यार Instagram तो है ही, टेलीग्राम तो है ही। टेलीग्राम तो हमारा चैनल है वैसे, वो आप लोग के लिए पीडीएफ्स और इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह मिल जाएगा इसमें, खासकर आईएमपी क्वेश्चंस आने वाले ना अभी दसवीं के बोर्ड के लिए, वो इधर ही आएंगे। टेलीग्राम पे ज्वाइन करके रख लो सब लोग, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है सबका। और Instagram पे फॉलो करना, छोटी सी फैमिली वहां पे भी है, लगभग बाईस तेईस हजार लोग हैं वहां पे जुड़े हुए यार, अच्छा लगता है, बातें शातें होती है, कभी कभी टैग करते हैं Instagram पे, मजा आता है, तो जरूर से कर लेना। तो चलो मैं कहा था इलॉन मस्क पे, तो इलॉन मस्क भी जो है ना, अभी ट्विटर खरीदा, क्यों खरीदा? बैठ के आराम कर सकता था, क्योंकि ऑलरेडी उसके पास इतना बड़ा कंपनी टेस्ला है, टेस्ला मोटर पता है ना, इतनी बड़ी इलेक्ट्रिक कंपनी है, वो तो है ही उसके पास। उतना बड़ा उसका वो स्पेसएक्स है जो रॉकेट आसमान में लेके जाता है, वो दूसरे ग्रह पे लेके जा सकता है, वो उसको आ, मार्स पे लेके जा सकता है। मुझे एक बात बताओ, फिर भी वो बंदा डेली आके मेहनत कर रहा है, बारह बारह घंटा काम कर रहा है, आके नौकरी कर रहा है, नौकरी मतलब खुद का ही काम है, लेकिन कर रहा है कि नहीं कर रहा है? क्यों कर रहा है भैया बताओ मुझे? पैसे तो इतने पैसे हैं कि सबको इतना पैसा बांट के जाएगा तो भी खत्म नहीं होगा, इतने पैसे है उसके पास कि सबको अगर पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं सबको ना ऐसा दस दस हजार भी देके जाएगा तो भी पैसा खत्म नहीं होगा उसके पास, इतना पैसा है उसके पास। ठीक है, सोचो, इमेजिन कर लो फिर। तो वो मेहनत क्यों कर रहा है? क्योंकि मेहनत जो है ना वो रेगुलर नहीं करोगे तो वो मेहनत जो है वो ठंडी हो जाएगी, और मेहनत ठंडी हो गई तो आपका जो सक्सेस है वो भी ठंडा हो जाएगा। Because success is a journey, success is everyday step, you have to take every day. हम लोग चढ़ते हैं सीढ़ी पे, वैसे सक्सेस के लिए भी करना पड़ेगा। और यार आप लोग को तो अभी ये चीज शुरुआत हो रही है, आप लोग की जो करियर है ना वो अभी शुरुआत हो रही है, अभी कुछ नहीं हुआ है आपके लाइफ में। अच्छा, अभी आपका तो करियर शुरुआत हो रहा है, अभी दसवीं पढ़ने जा रहे हो, दसवीं का बोर्ड एग्जाम लिखोगे, दसवीं का मार्क्स आएंगे, लेट सपोज अस्सी परसेंट, नाइनटी, नाइनटी फाइव परसेंट marks आ रहे हैं, फिर डिसाइड होगा कि कौन सा कॉलेज में एडमिशन लेना है, इलेवन ट्वेल्थ करना है, साइंस लेना है, कॉमर्स लेना है, आर्ट्स लेना है आगे, या फिर कुछ और डिप्लोमा वगैरह करना है, फिर डिसाइड होगा। फिर उसमें ग्यारहवीं बारहवीं में जितने अच्छे से स्कोर करोगे, ठीक है, वो पता चलेगा कि आपको आगे क्या बनना है। फिर जेडब्ल्यू का एग्जाम दोगे, नीट का एग्जाम दोगे, फिर डिसाइड करना है कि मेडिकल में जाना है या फिर इंजीनियरिंग में जाना है, आईआईटीज में जाना है कि एम्स में जाना है, फिर डिसाइड होगा। फिर उसके बाद सोचोगे यार इंजीनियर तो बन गए, अब क्या, अब नौकरी ढूंढनी है, नौकरी ढूंढना पड़ेगा। आईआईटीज में जाओगे तो चलो नौकरी मिल जाएगी अच्छी खासी, नॉर्मल कॉलेज से इंजीनियरिंग करोगे तो जल्दी नौकरी नहीं मिलेगी, फिर वही भटकना पड़ेगा डिग्री लेके, काम दे दो मुझे, काम दे दो। देखो ये हाल है हमारे इंडिया का, और ना सिर्फ इंडिया के, पूरे वर्ल्ड का यार, हर जगह कंपटीशन है। तो अगर आप कॉम्पिटिट नहीं करोगे तो अपने आप को बहुत नीचे पाओगे। क्योंकि एक डायलॉग मेरी मम्मी कहा करती थी, क्या कहती थी पता है कि बेटा पढ़ ले, पढ़ ले बेटा पढ़ ले, क्योंकि अगर तू पढ़ाई नहीं करेगा तो अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी, और अगर अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी तो अच्छी छोकरी नहीं मिलेगी। यार ये लड़कों के लिए तो बेस्ट मोटिवेशन है यार, लड़की के लिए भी अपना बना लो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लड़कों के लिए यार, देखो लाइफ में एक ही गोल होता है, हम अच्छे पैसे कमाएं, अच्छी नौकरी हो, अच्छी छोकरी भी हो हमारे साथ, हमारी लाइफ सुंदर तरीके से फैमिली के साथ जिए, यही होता है ना लाइफ। लाइफ का असली मतलब क्या है कि अच्छे से रहो, परिवार के साथ रहो, अच्छे खासे पैसे कमाओ, घूमो फिरो, खाओ पियो, ऐश करो और शांतिपूर्ण जिंदगी जियो। ऐसा नहीं है ना कि यार मार धाड़ ये वो जैसा पिक्चर में दिखाता है, वैसा तो जिंदगी होता नहीं है। Real life is very different, ठीक है। तो ये सब चीज आपको सोचना पड़ेगा, अभी नहीं सोचोगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। और अब माफ कर देना मुझे, आज थोड़ा टाइम आपका मैंने ले लिया मोटिवेशन करने के लिए, क्योंकि देखो बच्चे कमेंट करते हैं कि सर थोड़ा डिमोटिवेटेड लग रहा है, सर थोड़ा सा टिप्स दे दो, सर क्या कर दो वो कर दो, ऐसे बहुत सारे बच्चे मैसेज करते हैं। Instagram पे डेली मैसेज आता है, मैं चेक करता हूं। तो मैं सोचता हूं यार कि अलग से वीडियो बनाऊं क्या यार, कितना अलग से वीडियो बनाऊंगा। जे आर टॉक्स जो चैनल है हमारा, दूसरा जे आर टॉक्स चैनल है, आप जानते हो कि नहीं, जिनको नहीं पता है मैं बता देता हूँ यार, थोड़ा सा टाइम ले लिया है तो थोड़ा और टाइम आप लोग को मैं मांग लेता हूं। तो जे आर टॉक्स जाके सबसे पहले तो सब्सक्राइब करो जिन्होंने नहीं किया है, सर्च करोगे तो मिल जाएगा जे आर टॉक्स, या फिर हमारे चैनल के अंदर हमने बनाया हुआ है सेक्शन जे आर टॉक्स, जाओ देखो, इतने मोटिवेशनल वीडियो है, खासकर आपके एडुकेशन के लिए, 10वीं के लिए, 12वीं के लिए, 9वीं, 8वीं, 7वीं के लिए, सबके लिए बना के रखा है। बोर्ड एग्जाम, प्रीलिम्स एग्जाम, सबके लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ एग्जाम प्रिपरेशन के टिप्स है, कौन से सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना चाहिए, कितना घंटा कौन सा सब्जेक्ट, क्या सब चीज बना के रखा है। ये चैनल पे जाओ देखो, जिनको नहीं पता है मैं उनको बता रहा हूँ, जाओ देखो, एक बार विजिट करना, आपको बहुत मजा आएगा इस चैनल के बारे में, ठीक है। और अगेन आज टाइम ले लिया, क्यों? क्योंकि ये जरूरी भी था आपको मोटिवेट करना, अंदर एक आग लगनी चाहिए, जैसे मेरे अंदर लगी थी इंजीनियरिंग के टाइम पे। 10वीं तक मैंने 82% निकाले, बहुत अच्छे परसेंटेज माने जाते थे उस टाइम पे 82, लेकिन आज के रेट में 82 आएगा तो आपको नॉर्मल के कैटेगरी में ही गिना जाएगा। 80% लाने वाला बच्चा नॉर्मल होता है, स्कॉलर नहीं होता। आज के रेट में 90-95 की डिमांड है, और इतने लाओगे तभी अच्छे कॉलेज मिलेंगे एडमिशन। पता है कट ऑफ कितना जाता है? 95-98% कट ऑफ जाता है बड़े बड़े कॉलेजेस में, और बड़े कॉलेज में नहीं पढ़ोगे तो फिर वही ठन गोपाल, ठीक है। तो अच्छे कॉलेज में जाना है, अच्छे लोग मिलेंगे, अच्छी बातें होंगी, अच्छा विजन आएगा, दिमाग अच्छा खुलेगा, बड़ी बड़ी चीजें, बड़े बड़े टारगेट्स, बड़े बड़े गोल्स आपके दिमाग में आएंगे, ठीक है। समझ में आया? आगे बढ़े तो आज क्या पढ़ना है, वापस आ जाता हूं टॉपिक पे। नहीं तो आप बोलोगे कि सर आज का लेक्चर मोटिवेटेड है, आज का मोटिवेशनल नहीं है। आज पढ़ने वाले हम लोग 10th Science 1, शुरुआत करने जा रहे हैं फिर से 10th Science 1 की, और चैप्टर नंबर 3 की शुरुआत करेंगे जिसका नाम है Chemical Reactions and इक्वेशन। ये चैप्टर का नाम क्या है? Chemical reaction and equation. इस चैप्टर में बहुत सारे रिएक्शंस है, बहुत सारे Equations है, ये सभी चीज पढ़ेंगे। आज पहला लेक्चर है तो बहुत बड़ा नहीं बनाऊंगा, ऑलरेडी 10 12 15 मिनट का जो भी बन जाए मैं बना दूंगा, क्योंकि इंट्रोडक्टरी लेक्चर है। इसके बाद धड़ाधड़ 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 लेक्चर आ जाएंगे, जिसमें 3 से 4 लेक्चर के अंदर ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होगा। छोटा चैप्टर, कोई बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है। देखा जाए तो एक लेक्चर भी अगर 1 घंटे का ले लूं तो ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन हमारे पास समय है, आप लोग का सिलेबस ऑलरेडी एक बार कंप्लीट कर चुका हूं मैं। आप देखोगे हमारे चैनल पर हमने व्हाइट बोर्ड पिछले साल पता है कि नहीं दोस्तों, हम दो साल से मेहनत कर रहे हैं। पिछले साल भी एक बार सिलेबस कंप्लीट हो गया, दूसरी बार भी सिलेबस कंप्लीट होने जा रहा है, ठीक है। तो आपके लिए तो वीडियोस की कमी है ही नहीं। पूरा का पूरा आपका साइंस सब्जेक्ट, पूरा मैथ सब्जेक्ट, पूरा हिस्ट्री, पूरा ज्योग्राफी, पूरा पॉलिटिकल साइंस, पूरा इंग्लिश का ग्रामर, हिंदी का ग्रामर, मराठी का ग्रामर, ये सभी चीज के वीडियोस हमारे चैनल पे आपको देखने मिल जाएंगे। बस सर्च करो और आगे jrtutorials नाम टाइप कर देना, यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे हमारे वीडियोस। कोई टेंशन वाली बात ही नहीं, पढ़ते रहो बस अच्छी तरीके से। जैसा मैंने बोला स्टार्टिंग में, इतना जो मोटिवेशन आग लगाई ना, वो आग बुझने मत देना। बाकी ये सब चीज तो है, ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम, इंस्टाग्राम जो भी है। चलो आ जाते हैं टॉपिक पे। तो सबसे पहले बात करेंगे Chemical Reaction। ये चैप्टर में Chemical Reactions की अगर मैं बात करूं, देखो Chemical Reaction होता क्या है। कभी भी आपने देखा होगा, कोई भी एक चीज ले लो, समझ लो कि कोई ए, एक कोई प्रोडक्ट है, उसके साथ में कोई और एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है बी। अगर मैं इसके साथ इसको रिएक्ट करूं, एक प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट के साथ अगर मैं रिएक्ट करूं तो एक नया प्रोडक्ट बनता है जिसका नाम है सी, और हो सकता है उसके साथ में एक और नया प्रोडक्ट बने जिसको बोलेंगे डी, और ये जो होता है इसको बोलते हैं बाय प्रोडक्ट। मेन प्रोडक्ट क्या है ये? तो एक्चुअल में मैं आपको बताना चाहूंगा, एक बेसिक Chemical Reactions का रूल है कि ये जो स्टार्टिंग में ये जो चीज होती है, ठीक है, यानी कि जिसके जिसके बीच में रिएक्शन होता है, ये दो चीजें होती है, इसको हम लोग बोलते हैं रिएक्टेंट्स। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं रिएक्टेंट्स। क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट्स। समझा? यानी कि अगर कोई दो प्रोडक्ट है, मैं एग्जांपल बताऊंगा, टेंशन मत लेना। अगर कोई दो प्रोडक्ट है आपस में मिलके रिएक्शन करना चाहते हैं तो वो दोनों चीज को हम लोग बोलेंगे रिएक्टेंट्स, क्योंकि वो रिएक्ट करना चाह रहे हैं। और उसके वजह से जो चीज बन रहा है, जो मेन चीज है उसको मैं बोलूंगा प्रोडक्ट, जो मेन चीज बना उसको मैं बोलूंगा प्रोडक्ट या फिर प्रोडक्ट्स, और जो साइड में एक और चीज बन रहा है उसको मैं बोलूंगा बाय प्रोडक्ट्स। क्या बोलेंगे इसको? बाय प्रोडक्ट। समझा? एग्जाम्पल कई सारे छोटे मोटे एग्जाम्पल से शुरुआत करते हैं। समझ लो मेरे पास एक कार्बन है, अब इसके साथ कौन रिएक्ट करेगा? ऑक्सीजन भैया जो आएंगे मुंह उठा के, प्रेजेंट है ना आसमान में हर जगह ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट है, सॉरी माफ करना, कार्बन भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो जब कार्बन भैया और ऑक्सीजन भैया ये दोनों जब आ जाते हैं ना, तो क्या होता है, देखो ये कार्बन भैया और ये ऑक्सीजन भैया जब दोनों आपस में जुड़ जाते हैं तो ये बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बन जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है। देखो थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करने की कोशिश की है, लेकिन इट्स नॉट फनी, बट ठीक है फिर भी यार कभी कभी मूड आ जाता है। आज आज मूड है अच्छा मोटिवेट करने का। आज ज्यादा बड़ा लेक्चर नहीं बनाऊंगा, आज जल्दी छोटा, लेकिन यार मजा आ रहा है आज पढ़ाने में, मतलब अलग तरीके से देखो मजा आता है। देखो आप लोग ना, आप जानते हो पिछले दो साल से मेरे जगह पे कोई दूसरा होता ना, वो थक हार के ना सब बंद बंद करके चला जाता, क्योंकि आप जानते हो छब्बीस सौ वीडियो हमारे चैनल पे, जिसमें से निन्यानवे परसेंट चीजें मेरी है, मैंने बनाई है। सोचो कितना रिकॉर्ड किया है मैंने दो साल में। दो साल में एक एक दिन में पांच पांच वीडियो बोल बोल के गला दुख जाता है, अभी भी दुख रहा है। अब सुबह से चार वीडियो हो चुका है, ये शाम हो चुका है, छह बज रहे हैं शाम के, देखो, ठीक है।
शाम के छह बज रहे हैं, छह क्या ज्यादा ही बज रहे, टाइम दिखाता हूँ आपको, देखो छह अट्ठाईस हो रहे, साढ़े छह बजने आ गए शाम के, ठीक है। फिर भी वीडियो जा रहा है, ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है आपके लिए, क्यों? क्योंकि अगले दिन मिलेगा आपको। <laughs> ठीक है, समझ में आ रहा है? तो यही है लॉजिक, बस आपके लिए सोचा, एक सपना देखा है रिवॉल्यूशन लाने का महाराष्ट्र में, कि मैं चाहता हूं कि आ, हमारे महाराष्ट्र में पहली से लेके बारहवीं तक का हर बच्चा हमसे पढ़े, फ्री में पढ़े, वो भी free of cost quality education देना मेरा सपना है, और एक रिवॉल्यूशन लाना है यार। वो रिवॉल्यूशन लाने में मुझे आप हेल्प कर सकते हो। कौन हेल्प करेगा? कोई नहीं हेल्प करेगा, सिर्फ आप हेल्प कर सकते हो, क्योंकि आपके अंदर ही वो आग है जो हर बच्चों तक फैल सकती है आपके थ्रू। तो वही करना है, बाकी कुछ नहीं। आप लोग के लिए तो और भी कई सारी चीज़ सोची है जो वन मिलियन जैसे हो जाएगा आपको मिल रहा होगा, टेंशन मत लेना, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला एक और एग्जांपल ले लेता हूं। तो ये आपका क्या है, carbon and oxygen are the reactants, ये दोनों क्या है, रिएक्टेंट्स है, और ये जो चीज है ये क्या है, प्रोडक्ट, ठीक है। अब एक और एग्जांपल ले लेता हूं। लेट सपोज एक एग्जांपल है मेरे पास, आ, क्या लूं बताओ, सोडियम है मेरे पास, प्लस मैं क्लोरीन कर रहा हूं इसको, तो ये क्या बनेगा, NaCl। Sodium when reacted with the chlorine will get sodium chloride. ये क्या है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। वैसे और भी बहुत सारे रिएक्शन होता है, C six H twelve O six, this is the glucose molecule, when it is reacted with, when it is reacted with oxygen we will get, और सिंपल तौर पे अगर मैं बोलूं उल्टा करते हैं इसको, ये देखो मैं अपने मन से लिख रहा हूं ये चीज, आ, समझ लो six molecule of carbon dioxide plus six molecules of water will get what, अब मिलेगा हमें C six H twelve O six. ये एक्चुअल में फोटोसिंथेटिक रिएक्शन है। अब देखोगे अगर ध्यान से क्या हो रहा है, बारह हाइड्रोजन है ठीक है, छह ऑक्सीजन है ठीक है, छह कार्बन है ठीक है, ठीक है, और साथ ही में बनेगा ऑक्सीजन भी छह, ठीक है। तो ये आपका एक रिएक्शन है, ठीक है। फोन आ रहा है क्या? नहीं, हाँ, तो ये रिएक्शन है। देखो इसको मैं थोड़ा सा ना ये करता हूँ, एक सेकंड रुक जाओ बच्चे लोग, कलर थोड़ा चेंज करने दो और थोड़ा बॉक्स बना देता हूँ, इसको यहां से बॉक्स बनाता हूँ। इतना रिएक्शन, ये जो reaction it is nothing but the photosynthetic reaction. आपने प्लांट्स देखा है, प्लांट्स, प्लांट्स में एनर्जी कैसे बनती है बताओ? प्लांट्स क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, एटमॉस्फेयर में से कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, और पानी जो है वो जमीन से वो रूट्स एब्जॉर्ब करके लीव्स तक पहुंचाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड है और पानी है, ये दोनों जब मिलते हैं और क्या होती है, फोटोसिंथेटिक रिएक्शन होती है with the help of sunlight and the chlorophyll pigment which is present on the leaves also. ये दोनों जब रिएक्ट करते हैं तो ये देखो छह कार्बन, ये हो गया छह कार्बन, बैलेंस कर रहा हूं, ये आगे आपको मैं सिखाऊंगा, आज तो बेसिक लेक्चर है, इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, मजा आएगा पढ़ के, आगे मेन टॉपिक्स अगले लेक्चर से आएंगे। तो सिक्स कार्बन, ये यहाँ पे सिक्स कार्बन बैलेंस हो गया, यहाँ पे छह और multiply by two that is twelve oxygen. यहां पे आप देखोगे तो छह ऑक्सीजन और ये छह ऑक्सीजन, बारह ऑक्सीजन कंप्लीट, इधर छह ऑक्सीजन एंड बारह हाइड्रोजन, तो C six H twelve O six, this is nothing but the glucose molecule, this is nothing but what, ग्लूकोज मॉलिक्यूल, इसको बोलेंगे ग्लूकोज मॉलिक्यूल और इसको बोलूंगा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। तो जब भी क्या होता है, कोई भी प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड और पानी के साथ रिएक्ट करता है, ऑब्वियसली लीव्स के अंदर हो रहा है ये जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो हो रहे है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस जो हो रहा है, तो ग्लूकोज बनता है जो कि एनर्जी है, प्लांट्स के अंदर फैल जाती है with the help of phloem, फैला देता है, लेकिन साथ ही में बनती है ऑक्सीजन, और प्लांट्स जो है वही यही ऑक्सीजन छह मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन को रिलीज करता है और यही ऑक्सीजन हम लोग लेते हैं, हमारे अंदर भी रिएक्शन होती है और हम कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करते हैं, फिर ये कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स लेता है और ये साइकिल चलता रहता है। तो ये क्या है दोस्तों, ये सब nothing but what, it is nothing but the chemical reactions. ये सभी चीज क्या है, केमिकल रिएक्शन है, ठीक है। आसमान में, आसमान में क्या प्रेजेंट होता है, सल्फर डाइऑक्साइड प्रेजेंट रहता है, ठीक है, और साथ ही में पानी प्रेजेंट रहता है in the form of water vapours, जो वाटर इवापोरेट होता है। तो, तो ये दोनों जब मिल जाते हैं तो ये क्या बन जाता है, H two S O four sulphuric acid बना लेता है कभी कभी, और यही बारिश के फॉर्म में नीचे करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं एसिड रेन। एसिड रेन का कॉन्सेप्ट सुना है कि नहीं? देखो ये सब चीज ना बहुत अलग बता रहा हूँ, ये आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू हम लोग आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन आज जो चीजें बता रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। छोटा सा ही लेक्चर होगा, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं होगा, ध्यान से सुनना जो भी बता रहा हूँ। तो जब भी आसमान में सल्फर डाइऑक्साइड है with the help of water, water vapours होता है, दोनों रिएक्ट करते हैं आसमान में और क्या बनता है, एसिड बन जाता है, सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है। जैसे प्रेसिपिटेशन होता है वैसे वो बारिश के फॉर्म में नीचे गिरेगा, जहां गिरेगा वहां एसिड की बारिश होगी। और खासकर कहां होता है, कानपुर, आगरा, ये सब जगह जो है वहां पे लेदर फैक्ट्री से, लेदर फैक्ट्रीज की वजह से सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा प्रोड्यूस होता है, वाटर वेपर तो ऑब्वियसली प्रेजेंट होते ही है, और सबसे ज्यादा एसिड रेन होता है। ताजमहल के ऊपर कितने बार एसिड रेन हुआ है, जिसकी वजह से व्हाइट कलर का मार्बल ताजमहल का दाग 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 येलो येलो दाग आ गया उसके ऊपर, इसके लिए पेंट मारा जाता है। मैं गया था एक बार ताजमहल, आप लोग भी जरूर जाना, समझा। तो यही सब चीजें होती है, तो इसी को क्या बोलते हैं, केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। तो बहुत सारे केमिकल रिएक्शन आपको देखने मिल जाएंगे। तो कुछ एग्जांपल के तौर पे आपको मुझे बताना है, यहाँ पे मैं एक छोटा सा ये लेकर आ गया हूं, फन फन कुछ लेके आ गया हूं। क्या है देखो, transformation of ice into water. आपको बताना है कि क्या वो फिजिकल चेंज है या फिर वो केमिकल चेंज है, बताना है। कौन बताएगा? फिजिकल चेंज मतलब क्या होता है, अगर बाहर से दिखने में दिखने में चेंज हो रहा है, जैसे अगर मैं अपने दाढ़ी वाड़ी काट के आ जाऊं, बाल टकला करके आ जाऊं, मूछ वीछ सब काट दूं, तो आपके सामने जो राहुल सर आएंगे वो बहुत ही डिफरेंट रहेंगे, क्योंकि मैं खुद नहीं काटता। आपको पता है मैं लास्ट टाइम अगर मैंने क्लीन शेव किया है कभी, तो वो मुझे लगता है आज से चार या पांच साल पहले। आपने मुझे एक बार देखा है वैसे, जब हाँ चार पांच साल पहले मेरे को कोविड जब हुआ था ना, तो मैं बीच में दो साल पहले तब ना मैंने पूरा क्लीन शेव किया था, आपने देखा होगा मुझे क्लीन शेव में, ठीक है। तो जाके देख लेना वीडियो, वो टाइम पे लगभग 2020-21 के आसपास मैंने एक वीडियो बनाया था क्लीन शेव के साथ, ठीक है। तो वो होता है फिजिकल चेंज, और एक होता है अंदर ही अंदर अगर चेंज हो रहा है, कि अगर कोई ऐसी चीज है जो अंदर से हो रही है लेकिन चेंज हो रही है, तो that is nothing but chemical change. क्योंकि आपने अभी अभी देखा इतने सारे रिएक्शन जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन दोनों मिल गए और कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, तो ये क्या देख के पता चला क्या हमें कि कार्बन आसमान में है, ऑक्सीजन आसमान में है, दोनों मिल रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रहा है, ये हम देख पा रहे हैं क्या किधर हो रहा है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड किधर बन रहा है, देख पा रहे हैं? नहीं देख पा रहे, करेक्ट है, नहीं देख पा रहे। एसिड रेन आसमान में बनते हुए दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि ये सभी चीज जो हो रहे हैं ना, ये क्या है, that is nothing but the chemical reactions which is occurring in the environment.
हो रहा है लेकिन दिख रहा नहीं है। तो फिजिकल चेंज दिखता है, केमिकल चेंज नहीं दिखता। कैसे? देखो यहाँ पे ध्यान से। तो सबसे पहले transformation of ice into water, बर्फ पानी में बन गया तो बर्फ पिघल गया तो पानी में बन गया, तो बर्फ पिघलते हुए दिखेगा, तो ये क्या है? फिजिकल चेंज है obviously. Second, cooking of food, खाना बनता है पक जाता है, तो क्या हमें दिखता है क्या कि खाना पक गया है? दिखता है, लेकिन अंदर क्या हो रहा है, उसके अंदर रिएक्शन हो रहा है, तभी तो वो पक रहा है। That is nothing but the chemical change. समझ में आ रहा है? Next, ripening of fruits, fruits पक रहा है तो दो फैक्टर है, इसको मैं फिजिकल चेंज में भी गिनूंगा, क्योंकि यार पकता हुआ फ्रूट, पहले आम ले लो, ग्रीन कलर का आम पक जाएगा तो येलो या फिर ऑरेंज कलर का हो जाता है, और वही अंदर से भी वो पक जाता है, कच्चा आम पक्का हो जाता है, मीठा लगने लगता है, तो केमिकल चेंज भी हो रहा है। Milk turn into curd, milk दही में कन्वर्ट होता है, तो ये पक्का केमिकल चेंज है। दूर से देखोगे तो दूध और दही सेम ही दिखते हैं, लेकिन टेस्ट वाइज अलग होता है। क्यों? क्योंकि दूध में एक बैक्टीरिया आ जाता है लैक्टोबैसिलस का, जो कि उसको कन्वर्ट कर देता है, उसके लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है और वो दूध दही बन जाता है, तो ये केमिकल चेंज हुआ, ठीक है। इवापोरेशन ऑफ वाटर, पानी भाप बन जाता है, ठीक है, तो ये क्या है? That is nothing but the chemical change. Digestion of food in the stomach, ये भी एक केमिकल चेंज है, इसको फिजिकल में भी काउंट कर सकते हो वैसे। Size reduction of naphthalene ball, naphthalene ball क्या होता है आपने देखा है, टॉयलेट्स में वो व्हाइट कलर की गोली डालते हैं, तो वो क्या है, डालने के बाद उड़ जाता है, तो वो फिजिकल चेंज भी है, लेकिन उसके अंदर केमिकल सब्लिमेशन हो रहा है, डायरेक्ट वो सॉलिड से गैस बन जा रहा है, सब्लिमेशन हो रहा है। तो इस प्रकार की चीजें हैं, बाकी तो कुछ है नहीं, ठीक है। तो इसको अच्छी तरीके से ध्यान देते रहो। तो ऐसे कई सारी चीजें हम लोग इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। मतलब फिजिकल चेंज की अगर मैं एक नॉर्मल तौर पे बात करूं, फिजिकल चेंज है क्या? देखो फिजिकल चेंज अगर आप थोड़ा सा और डिटेल में अगर मैं थोड़ा जाने की कोशिश करूं, ये जो फिजिकल चेंज है, तो फिजिकल चेंज टेक्स प्लेस जो होता है ना, उसमें आपके बहुत सारे चीजें पैरामीटर्स आ जाते हैं। जैसे कि फिजिकल चेंज में आपको टेम्परेचर का फर्क देखने मिल जाएगा, आपको उसका अपीयरेंस अलग देखने मिल जाएगा कि किस प्रकार उसका अपीयरेंस चेंज हो रहा है, ठीक है ना। साथ ही में फिजिकल चेंज जब भी होता है तो उसका प्रेशर चेंज हो जाता है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो कोई भी प्रोडक्ट हो उसका प्रेशर चेंज हो जाता है। तो ऐसे कई सारे चीजें हमें फिजिकल चेंजेस में देखने मिल जाते हैं। वही अगर मैं केमिकल चेंजेस की बात करूं तो ये जो होता है ना वो अंदर ही अंदर हो रहे, उसके रिएक्शंस की वजह से कुछ अलग चीज कुछ अलग बन जाता है। कार्बन था ऑक्सीजन था, दोनों रिएक्ट होकर कार्बन डाइऑक्साइड कुछ अलग ही चीज बन गए। सल्फर था वाटर था, सल्फर डाइऑक्साइड था वाटर था, दोनों रिएक्ट करके क्या बन गए, सल्फ्यूरिक एसिड, मतलब कुछ अलग ही चीज। एक प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट से मिलता है, कंबाइन होता है और कुछ अलग चीज बनाता है। That is nothing but the chemical change, ठीक है। और ये जो फिजिकल चेंज होता है वो कभी कभी रिवर्सिबल भी हो सकता है। ये क्या हो सकता है, फिजिकल चेंज जो है वो कभी कभी रिवर्सिबल भी हो सकता है। जैसे कि मुझे एक बात बताओ, ये कहा गया आइस इंटू वाटर जो है, पानी जो है, बर्फ पानी में बनता है, क्या पानी वापस से बर्फ बन सकता है? हो सकता है। तो ये रिवर्सिबल हुआ ना, पानी बर्फ बन सकता है लेकिन बर्फ भी पानी बन सकता है ना, तो रिवर्सिबल है, मतलब रिवर्स कर सकते हैं हम लोग। लेकिन कुछ केमिकल चेंज ऐसे भी होते हैं जो इरिवर्सिबल होते हैं, इरिवर्सिबल होते हैं। जैसे कार्बन प्लस ऑक्सीजन मिलके कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, तो क्या कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन और ऑक्सीजन दोनों सेपरेट कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, it is not practically possible. तो ज्यादातर आप देखोगे तो जो केमिकल चेंजेस होते हैं वो क्या होते हैं, इरिवर्सिबल होते हैं। और ये जो Chemical Reactions जो हो रहा है ना दोस्तों, ये बहुत ज्यादा क्या होता है, टाइम भी लेता है, कभी-कभी बहुत ज्यादा फास्ट भी होता है। और इसके अंदर क्या होता है, बॉन्ड ब्रेकेज होता है। जैसे कि आप एक चीज समझते हो, जैसे H2SO4 है तो ये सल्फ्यूरिक एसिड आपस में बॉन्डेड है, हाइड्रोजन सल्फर से, सल्फर ऑक्सीजन से, तो इसके अंदर बॉन्ड होता है। आपने मीथेन का नाम सुना होगा, CH4, तो इसका स्ट्रक्चर अगर मैं ड्रॉ करूं तो इसमें चार हाइड्रोजन प्रेजेंट होते हैं, तो ये जो है कोवैलेंट बॉन्ड से ज्वाइन है। तो एक्चुअल में जब भी कोई Chemical Reaction होता है तो बॉन्ड का ब्रेकेज होता है और एक नया बॉन्ड बनता है। तो इस प्रकार से कई सारे चीजें आपको केमिकल चेंजेस के अंदर देखने मिल जाएंगे। तो न्यू न्यू बॉन्ड्स का फॉर्मेशन भी होता है जिससे प्रोडक्ट बनता है, जो हमने ऑलरेडी देख लिया, ठीक है। तो ऐसे कई सारे चीज हम लोग देखेंगे और फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि केमिकल इक्वेशन को कैसे लिखा जाता है। जैसे हम लोग ने अभी A plus B C plus D के फॉर्म में देखा, लेकिन इसका Chemical Reaction तो सीख लिया, क्या क्या होता है, बेसिक चीज सीखा, लेकिन ये केमिकल इक्वेशन कैसे बनेगा, उसका क्या सही तरीका होता है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं लिखने के, वो सभी चीज हम देखेंगे इसके बाद के लेक्चर में, जो कि डिटेल्ड लेक्चर आना शुरू हो जाएगा अगले लेक्चर से। यानी कि बस आपको वेट करना है अगले लेक्चर का, लेक्चर नंबर टू का थोड़ा सा इंतजार, और लेक्चर नंबर टू से ही ये पूरा चैप्टर को भारी भरकम तरीके से पढ़ाया जाएगा और तीन से चार लेक्चर में ये पूरा का पूरा चैप्टर को कंप्लीट कराया जाएगा। बस आप लोग को एक काम करना है कि हमारे साथ जुड़े रहना है, प्यार दिखाते रहना है और जितना हो सके सपोर्ट बनाए रखना है, ठीक है। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करना, और जो स्टार्टिंग में जो मोटिवेशन दिया ना उसको भूल मत जाना। ये वीडियो को एंड करते ही ये आग जिंदा रहनी चाहिए, तभी आपको कुछ लाइफ में अच्छा कर पाओगे। तो वीडियो को जरूर से लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और अगर फर्स्ट टाइम आयो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.